नमसकार दوस्तो मेरा नाम है भाविस पतिल जिहाँ दोस्तो आज लेका है नए विडियो welcome to my channel मेरे चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम सिकने वाला है कि Email कैसे करें जिहाँ दोस्तो इसके लिए आपको किसी ब्रौजर में जाना है Chrome browser या किसी भी आपके lab में या आपके mobile में है जहां भी आपको किसी भी browser में जाना है यह वहां पे आपको अपना email से लिक करना है और email से डालना है उसके बाद आपको आपका email का जो भी password है वो डालना है और login करना है जहां दूस्तो लोग इन करते ही आप नया page खुल जाएगा आपका email का जो भी inbox है वो खुल जाएगा जिहां दूस्तो आपका नेट अगर फास्ट हो जल्दी पेज ओपन हो जाएगा यहां पे मेरा page लोडिंग हो रहा है email का जिहां दूस्तो यहां पे मेरा खुल गाए है यहां Gmail का inbox, star, important, sent, mail, drop, cash, unwanted यहां पे खुल गाए है जहां द promotional, update, form दिखाई दे रहा है आपको किसी को mail करना है में topic पे आते है तो यहां पे आपको left corner पे दिखाई दे रहा है compose यहां पे मैंने क्लिक कर दा हूं यह क्लिक कर दिया मैंने और नया windows page खुल गया है यहां पे लिखा है new messages और to लिखा है जहां दूस्तो तू में हमको आप ज इसे भी message करना चाहते है email करना चाहते है उसमें उसका email डालना है मैंने डाल दिया है और यहां पे right corner पे cc लिखा है यानि carbon copy अगर आप यही message किसी दूसरे friend को भी बेजना चाहते है तो carbon copy में अपने friend का email address डाल लिजिए यहां मैं अपने friend का email address डाल रहा हूं यहां से मैं अपने context में से select कर लेता हूं यहां फिर आप write down भी कर सकते हैं और नीचे लिखा है subject और आप तुमें अपने friends का email address डाल लिजिए cc में दूसरा डाल किजिए और subject में अगर आप किसी job के लिए apply कर रहे हैं तो subject में अगर आप resume किसी को बेजना चाहते हैं तो resume उसमें लिख दीजिए और और दूसरे कोई file है तो उसके related name लिख डीजिए यहां नीचे आप देख रहा है send formatting toolbar देख रहा है address file देख रहा है जहां दोस्तों तो यह formatting है और आपको अपना resume यहां किसी file photo picture वीडियो अगर upload करना है तो यहां address file पर क्लिक किजिए जहां address file पर क्लिक करने के बाद नया windows या नया page खुल जाएगा विंडोस खुलने के बाद आपकी file जहां भी है आप सिलेक कर दीजिए अगर desktop पर है तो desktop पर सिलेक कर जे मेरी file यहां भी desktop पर है यहां से मैं सिलेक कर लेता है जहां यहां यहां फाइल मैंने वी सिलेक कर लिया और यहां पर लोडिंग हो रहा है जितने साइज है ज्याँ दोस्तों यह मेरी file loading हो गई है और में है जो है सन्न हो गया है अगर आपका इमेल के लिए सेंट हुआ यह नहीं आप सेंट बॉक्स में से देख सकते हैं यहाँ इसी तरह से आप अगर किसी जॉबshести को इस प्रेंण को किसी सब्क्राइब किजिए दोस्तो थैंक यू फर वाचिंग माई चैनल बाई बाई